Hello friends, welcome to Samadhan education. आज हम लोग बात करेंगे मंडी परिषद का रिजल्ट कब जारी होगा, आगे बात करेंगे UPSSSC की पुरानी भर्तियों की परीक्षाओं को लेकर बात करेंगे। तो सबसे पहले हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दीजिएगा, हमारे चैनल पर अपडेट रहने के लिए बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। आप हमको इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हैं, इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं, मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दिया है। तो बात कर लेते हैं मंडी परिषद का रिजल्ट कब जारी होगा, इसके बारे में बात करेंगे और UPSSSC की पुरानी भर्तियों के एग्जाम को लेकर बात करेंगे। UPSSSC कुछ पुरानी भर्तियां हैं जिनके अभी एग्जाम नहीं हुए हैं, जैसे जेई 2016, जेई 2018 का एग्जाम नहीं कराया गया है। इन भर्तियों में ईडब्ल्यूएस का मैटर फंसा हुआ है। शासन ने आदेश दिया है कि 3 दिन में इसका निस्तारण किया जाए, तो ये 3 दिन बाद पता चलेगा कि ईडब्ल्यूएस के मैटर पर आयोग क्या निर्णय लेता है। ये, ये भी पता चल जाएगा कि 3 दिन में निर्णय होता है कि नहीं होता है, या फिर 15 दिन लग जाएंगे, या फिर इसके लिए 15-20 दिन लग जाएंगे। मंडी परिषद का रिजल्ट मार्च के महीने में जारी होने वाला था, लेकिन अब मार्च के महीने में जारी नहीं होगा। ये सब बताने मुझे भी अच्छा नहीं लगता है कि कभी कहा जाता है मार्च में जारी होगा, कभी कहा जाता है फरवरी में जारी होगा, लेकिन UPSSSC ने तो हद कर दी है, कभी अपनी बात पर कायम नहीं रहता है। तो आप भी जान रहे हैं UPSSSC की भर्तियों का क्या हाल है, क्योंकि ना ही रिजल्ट जारी हो रहे हैं और ना ही एग्जाम डेट जारी हो रही है। तो बात कर लेते हैं junior assistant 2019 एंड मंडी परिषद के रिजल्ट का काम पूरा नहीं हुआ है, अभी इसके रिजल्ट में और टाइम लग सकता है। मंडी परिषद का रिजल्ट मार्च में आ जाए इसके चांस नहीं है, क्योंकि जब रिजल्ट कंप्लीट नहीं हुआ है तो मार्च के महीने में कैसे जारी हो सकता है, इसलिए मंडी परिषद का रिजल्ट अप्रैल के महीने में जारी किया जाएगा। तो अब मंडी परिषद का रिजल्ट पहले मार्च के महीने में आने वाला था, लेकिन अब नहीं आ पाएगा, इसका रिजल्ट अप्रैल के महीने में जारी किया जाएगा। तो भर्ती विज्ञापन, रिजल्ट एंड एग्जाम डेट से रिलेटेड इंफॉर्मेशन आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद, जय भारत।